हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ आप अच्छे होंगे। तो कल मैंने एक यूट्यूब पे वीडियो डाला था। अब वीडियो तो नहीं, वो बस मैंने एक गाना जो तेरे नाम गाना है उसको मतलब कि थोड़ा सा गा के मैंने ऐसे ही मतलब पोस्ट कर दिया था। लेकिन यूट्यूब वालों ने मेरे उस गाने, उस वीडियो को मतलब कि कॉपीराइट क्लेम दे दिया है। अभी यार तो मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है, अभी मैं क्या करूँ, है कि नहीं? अगर गाना गाता हूँ तो मतलब कॉपीराइट क्लेम आ जाता है, क्योंकि वो दूसरा ने लिखा वाला गाना होता है, दूसरे चैनल से आया वाला होता है, तो इसलिए कॉपीराइट क्लेम आ जाता है। तो अभी मैं सोच रहा हूँ कि क्या करूँ, तो मैंने अभी वीडियो बनाने का सोचा है। तो ऐसे ही मतलब कुछ कुछ अभी बना के डालूँगा बोलकर सोचा खुद का, तो इसलिए आज एक वीडियो लेके आया हूँ। तो वीडियो मतलब कि mushroom plantation kaise karte hain उसके बारे में मैंने थोड़ा सा मतलब कि ज्ञान देने के लिए मतलब कि मैंने वीडियो बनाया आप लोगों के लिए। तो आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छा लगेगा। सबसे पहले तो हमें आग लगाना पड़ता है और आग जलाने के बाद हमें ये धान का जो गस होता है, धान का गस, उसे मतलब कि हमें थोड़ा सा भिगो कर, उसे भिगो कर हमें मतलब कि इससे बॉइलिंग करना पड़ता है। इसे बॉइलिंग करने के बाद जो ऐसा होता है, देखिए मतलब कि बॉइलिंग करना पड़ता है। तो बॉइलिंग करने के बाद उसे थोड़ा सा सुखाना पड़ता है। बॉइलिंग करने के बाद उसका जो पानी होता है, आधा घंटा बॉइलिंग करने के बाद उसका जो पानी होता है उसको निकलने के लिए थोड़ा घाम धूप में सुखा देना पड़ता है। <clears throat> उस तो सूखे हुए पराल पर हमें थोड़ा सा वो जो पान में खाते हैं ना, वो क्या बोलते हैं, वाइट वाइट सा होता है, पान में लगा के खाते हैं, वो वो चीज़ मतलब कि इसमें डालना पड़ता है ताकि इसके जो कीटाणु है वो मर सके। अब ये देखिए गाइस, ये है सीड, मशरूम का जो सीड होता है, जो बीज होता है, वो ये है। अभी इसे मतलब कि इस पराल में लगा के मतलब कि पैकिंग करके इसको रखना पड़ता है। एक दो महीना के बाद ये मतलब कि आ, जो इसका फल है वो लग के मतलब कि निकल आता है यहाँ से। तो ये बीज है, मतलब इसको खोल के भी दिखाया, ये देखिए ये बीज है और अब देखिए गाइस ये कैसे लगाया है। अब इसको पूरा देखिए मतलब कि कैसे लगाता है। मतलब पहले ये पॉलीथीन देखिए, इसको ये प्लास्टिक है, इसको मतलब बाँध के नीचे में बांधना पड़ता है। गोल गोल लगाने से अच्छा होता है इसको, इसलिए एक गोल प्लास्टिक है, राउंड प्लास्टिक। तो राउंड प्लास्टिक में मतलब कि नीचे बांधना पड़ता है। उसके बाद में जो ये पेड़ी का जो ये है ना घास, उसको मतलब कि डालना पड़ता है। वो एकदम दबा दबा के, दबा दबा के देखिए ये कैसे कर रहे हैं, मतलब दबा दबा के डाल के और डालना पड़ता है। उसके बाद ये देखिए साइड साइड से मतलब सीड सीड लगाना पड़ता है। तो साइड साइड से सीड लगाने के बाद मतलब कि फिर इसको एक प्लास्टिक में तीन तीन उसमें लगा सकते हैं, तीन तरफ, तो तीन जगह पर, तो इसे लगाना पड़ता है। उसके बाद ऊपर से एकदम टाइट से इसको करना पड़ता है। तो ऊपर से मतलब कि ऊपर से भी इसको ढक के मतलब अच्छा से एकदम टाइट करके इसको बांधना पड़ता है। उसके बाद इसको बांधने के बाद हमें मतलब कि चार रस्सी में मतलब कि ऊपर लटका के रखना पड़ता है और इसको मतलब कि धूप पड़ने नहीं देना पड़ता है, इसको एकदम अंधेरे में रखना पड़ता है। तो इस तरह से मतलब होता है इसका प्लांटेशन। तो ये देखिए बहुत अच्छा से यहाँ पर किया हुआ है। तो अभी ये ज़्यादा वीडियो भी लंबा हो रहा है तो तो मैं इसका प्राइस बता देता हूँ। ये जो मशरूम का जो सीड होता है इसका प्राइस होता है आपका फोर्टी रुपीज़। तो और इसका जो प्लास्टिक का प्राइस होता है फाइव रुपीज़। कम तो इतना कम खर्चा में आपको मतलब कि इतना ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है कि आप सोच भी नहीं सकते। नहीं कहना था गाइस, अभी हो गया।